नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए aadrsh hindu hotel का सातवां अध्याय। aadrsh hindu hotel के से संबंधित अन्य पार्ट्स आपको हमारे ब्लॉग पर मिल जाएंगे, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। साथ ही के साथ इसका एक लिंक आई बटन में भी रहेगा। इसकी तथा अन्य लेखकों की कहानियों का लिंक, SUVARNLATA का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप भूतों की कहानियाँ सुनने के शौकीन हैं तो आप वो भी हमारे ब्लॉग पे जाकर के कहानी पढ़ भी सकते हैं और उसके साथ ही साथ सुन भी सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं aadrsh hindu hotel का सातवां अध्याय। अचानक हजारी के मन में जो बिजली की तरह एक ख्याल कौंध गया था कि लड़का बड़ा सुंदर है, इसके साथ टेम्पी की शादी हो जाए तो कितना अच्छा हो। लेकिन लेकिन क्या ऐसा हो सकेगा? भगवान के टेम्पी को की किस्मत में ऐसा लड़का जुटा देंगे? खाकर उठने के बाद लड़के ने कहा, आपका खाना हो गया मामा? अब मैं भी खाऊंगा भैया, हम लोगों का खाना इसी तरह होता है, अक्सर तीन बजे के पहले नहीं निपटता। इसलिए तो कहता हूँ कि बड़ा वाहियात काम है यह सब, तुम लोगों के लिए नहीं है। खाना बनाने का काम बड़े झंझट का काम है। लड़के ने थोड़ा निराश होकर कहा, तब मैं कौन लाइन पकड़ूं मामा? जाने कितनी जगहों में घूम फिर कर देख आया। पिछले छः महीनों से चक्कर लगा रहा हूँ, कहीं कोई काम नहीं जुटा सकता। एक होटल के बाहर लिखा था, दो नौकरों की ज़रूरत है। मैं जाकर मैनेजर से मिला। उसने क्या कहा जानते हैं? मैंने कहा, आपके यहाँ नौकर की ज़रूरत है, यही देखकर आया हूँ। उसने कहा, तुम भले घर के लड़के हो, यह काम तुम्हारे लायक नहीं है। मैंने बहुत तरह से कहा, लेकिन उसने फिर भी मुझे काम ना दिया। हजारी अवाक होकर सुन रहा था। उसने कहा, क्या कहते हो? उसके बाद की बात सुनिए, नौकरी कहीं नहीं मिली। अंत में कलकत्ता से यह हाल हो गया कि खाने के भी लाले पड़ गए। एक दो दिन तो बिना खाए ही गुजर गए। उसके बाद मैंने सोचा, मेरे एक मामा रानाघाट के होटल में काम करते हैं, वहीं जाऊं। इसी से आज यहाँ पर आया हूँ। वे मेरे मामा नहीं हैं, मेरे मामा के जात भाई हैं। अब यहाँ भी आप कहते हैं कि यह लाइन मेरे लिए नहीं है। अब मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ? लड़के की निराशा भरी बोली और उसके दुख कष्ट को सुनकर हजारी को बड़ी तकलीफ हुई। वह उस समय भी सोच रहा था, आह, अभी बच्चा ही तो है। मेरा बड़ा बेटा संतू जीता होता तो अब तक इतना बड़ा हो गया होता। टेम्पी, टेम्पी के साथ इसकी जोड़ी खूब फबेगी। लड़का क्या है, सोने का टुकड़ा है। टेम्पी की क्या ऐसी किस्मत है? नौकरी नहीं मिलती तो ना सही, वह टेम्पी के ब्याह करके मेरा बड़ा बेटा बनकर मेरे गांव में जा बैठे। उसे किसी बात की तकलीफ ना करनी पड़ेगी। मैं अक्सर उसे खुद ही कमाकर सबको खिलाऊंगा। थोड़ी बहुत जम-, जमीन है, गुजारा हो ही जाएगा। खाना खत्म करके बंसी का भांजा तो चला गया, लेकिन हजारी के मन में जाने कैसे एक नए सुर की झंकार उठती गई।
तरुण चेहरे की भंगिमा से, तरुण नयनों की दृष्टि से इतनी प्रेरणा भी मिल सकती है। हजारी को अपनी जिंदगी में एक नई जानकारी मिली थी। तीसरे पहर चूर्णी के किनारे पेड़ के नीचे अकेले में बैठकर उसने जाने कितने सपने देखे, नए सपने। टेम्पी के साथ बंशीधर के भांजे की शादी हो रही है, कोई बाधा नहीं, ब्याह शादी का संबंध तो हो ही सकता है। टेम्पी के छोटे नरम हाथ को उसने नरेंद्र के ताकतवर हाथ में दे दिया। दोनों के हाथ इकट्ठे करके हजारी बेटी दामाद को आशीर्वाद दे रहा है। टेम्पी की माँ की आंखों से आनंद के आंसू बह रहे हैं। कैसा सुंदर सोने का टुकड़ा दामाद है। इस छोटी उम्र में वह होटल में रसोई गिरी करने क्यों जाएगा? हजारी ने अपने होटल में दामाद मैनेजर होगा। चक्रवर्ती बाबू की तरह गद्दी पर बैठकर ग्राहकों की को टिकट का हिसाब किताब दे रखेगा। हजारी में काम करने की दुगनी ताकत आ जाएगी। जैसा दामाद वैसा ही बेटा। इतना बड़ा सुंदर टेम्पी के लायक लड़का है। टेम्पी की सारी जिंदगी के लिए खुशी और साथ की नींद। उन दोनों का मुंह देखकर वह जी जान से काम करेगा। तीन महीनों के अंदर ही होटल को अपने पैरों पर खड़ा कर देगा। दिन ढल गया। चूर्णी के खेवा घाट से लोग इस पार से उस पार आ जा रहे हैं। जो लोग शहर में खरीद बिक्री करने आते हैं, इसी समय वे लोग घर लौटते हैं। एक बार कुसुम से मिलते हुए होटल लौटना होगा। पेड़ के नीचे बैठकर अब ज़्यादा देर तक जमीन आसमान के कुलावे मिलाने में काम न चलेगा। हो सकता है कि रतन ठाकुर इस वक्त भी ना आवे। इस अकेले ही उसे सारा काम करना होगा। लेकिन क्या सचमुच ही यह अनहोनी सोचता है उसका होटल नहीं खुलेगा टेम्पी के साथ उस लड़के का? जाने दो, बेकार बात सोचने से कोई फायदा नहीं है, देर हो रही है। तीसरे पहर जब पद्मूरी ने महरी ने हजारी से कहा, मैं कहती हूँ ठाकुर, आज मछली की मुड़ी का क्या हुआ? आज तो मालिक का बुखार हो गया था, वे ग्यारह बजे से पहले ही घर चले गए। इतनी बड़ी मुड़ी का एक टुकड़ा मैंने आंखों से नहीं देखा। हजारी मछली की मुड़ी को छिपाकर कुसुम को दे आया था। बड़ी मछली की मुड़ी आमतौर पर मालिक के घर जाया करती थी, लेकिन आज मालिक की तबीयत ठीक नहीं थी, वे ज़्यादा देर होटल में रहे नहीं। पद्दो महरी मुड़ी अपने घर ले जाती। हजारी ने मुड़ी कभी खुद खाई नहीं, रतन ठाकुर ने खाई है। पद्दो महरी तो अक्सर ही घर ले जाती है, मुड़ी पर क्या हजारी का कोई हक नहीं? इसी से वह मुड़ी कुसुम को दे आया था। जब छुट्टी पाकर चूर्णी के किनारे घूमने गया था तभी। पद्दो महरी के सवाल के जवाब में हजारी ने कहा, क्यों पद्दो दीदी, इतनी देर के बाद मुड़ी की याद आई? इतनी देर हो चाहे जितनी देर, मुड़ी हुई क्या? मुझे क्या एक दिन भी खाना नहीं चाहिए? तुम लोग तो हमेशा खाती हो, आज मैंने खा ली। कहाँ मुड़ी का कांटा छिलका तो दिखता ही नहीं, कहाँ बैठकर खाई थी? हजारी की घबराहट पद्म मेहरी की आंखों में छिपी न रह सकी। उसने आवाज़ ऊंची करके कहा, तुमने नहीं खाई? खाई होती तो मैं कुछ ना कहती, तुमने उसे छिपाकर बेच दिया। बोलो ठीक है कि नहीं? चोर धोखेबाज कहीं का होटल की चीज लुका छिपाकर बेचता है। अच्छा तुम्हारे चोरी का मजा चखाती हूँ, आने दो मालिक को।
हजारी, नहीं पद्दो दीदी, बेचूंगा किसके हाथ? पकाई हुई मुड़ी कौन लेगा? सचमुच मैं नहीं खाई है। झूठ बात, इतने दिनों से होटल में काम करते करते हाथों में गट्ठे पड़ गए। मछली की मुड़ी का कांटा छिलका मैं नहीं पहचानती क्या? इतनी बड़ी मुड़ी तुमने चार आने से कम तो बेची ना होगी। ये पैसे गद्दी में जमा कर दो, नहीं तो देखना मालिक के सामने तुम्हारा क्या हाल बनाती हूँ। अच्छा ले लेना चार आने पैसे, मैं दे दूंगा। एक मुड़ी खाने पर यदि ये पैसे देने पड़ते हो तो ले लेना। पद्दो मेरी जरा नरम पड़कर पूछी, तब सचमुच तुमने बेची? नहीं पद्दो दीदी। तब उसका क्या किया, ठीक ठीक बताओ। तुम्हें तो पैसे लेने से मतलब है ना, इतनी खोजबीन क्यों कर रही हो? जरूरत है तभी तो कहती है। मुड़ी क्या हुई बता दो, नहीं तो मालिक के सामने तुम्हें बेइज्जत करूंगी। मुड़ी मतलब माछेर माथा होता है, उसको मुड़ी कहा जाता है यहाँ पे। मैंने खाई है। फिर वही बात, मेरे सामने तुम्हारी चालाकी चलेगी ठाकुर। अब मैं समझ गई कि तुमने मुड़ी का क्या किया। अपनी उसी हजारी को मालूम था कि पद्दो क्या कहने जा रही है। पद्दो मेहरी के बा, की बात दबाने के लिए उसने झटपट कहा, पद्दो दीदी तुम्हारा ही खा पहनकर तो गरीब ब्राह्मण पल रहा है, क्या उसे मामूली चीज के लिए इतनी भगचक करोगी? इस बात पर नरम पड़ने के बदले पद्दो मेरे और भड़क उठी। बोली, तुमने खाई होती तो मैं कुछ ना कहती ठाकुर, लेकिन होटल की चीज़ दूसरे को खिलाना बर्दाश्त नहीं करूंगी। मैं अगर इसका कोई पक्का उपाय किया बना रहा हूँ तो मेरा नाम इसके कुत्ता पाल लेना, साफ कह देती हूँ। हजारी डर और चिंता से सूख गया। इस बात पर नरम पड़ने के बदले पद्म मेहरी और भड़क उठी। बोली, तुमने खाई होती तो कुछ ना कहती ठाकुर, लेकिन होटल की चीज़ें दूसरों को खाना बर्दाश्त नहीं होता। मैं अगर इसका कोई पक्का उपाय किए बिना रहूं तो मेरे नाम का कुत्ता पाल लेना, साफ कह देती हूँ। हजारी डर और चिंता से सूख गया। अपने लिए नहीं, कुसुम के लिए। ऐसी कोई बात नहीं है जो पद्दो ना कर सके। पता नहीं वह क्या कर बैठेगी, जाने वह कितनी ही तरह की बातें निकालेगी, और वे बातें अगर कुसुम की सास के कानों में पड़े तो या फिर कुसुम के बाप के घर यानी उसके अपने गांव जा पहुंचे तो दोनों ही के लिए शर्म से मुंह दिखाना दुभर हो जाएगा। और कुसुम कुसुम का क्या कसूर है? पद्म मेहरी चली गई। सोच विचार कर हजारी रतन ठाकुर की शरण में गया। हजारी उसके रिश्तेदार को बिना पैसा लिए खाना खिलाने के षड्यंत्र में शामिल था, लिहाजा रतन हजारी की तरफदारी करता था। उसने कहा, तुम कोई चिंता ना करो हजारी भैया, पद्दो मेहरी को मैं ठंडा कर दूंगा। मूड़ी तुम बाहर ले जाओगे, तुमने मुझसे पहले ही कह दिया होता तो क्या बात थी। मैं कितनी बार तुमसे को यह बात समझाऊं। कुछ देर बाद शाम होते न होते बेचू चक्रवर्ती आए। नौकर ने हुक्के का पानी बदलकर तंबाकू भर दिया। बेचू चक्रवर्ती ने हुक्के को हाथ में लेकर कहा, पहले धूप गंगा जल दे दे, फिर पौधों से बाजार की फहरिस्त देने को कह दे। महावीर प्रसाद कोयले वाला बकाया लेने की उम्मीद में बैठा था। उससे बोले, अब शाम के वक्त क्या आए हो? सवेरे ही तो साढ़े बारह आने ले गए थे और इस वक्त पैसे दिए जाते हैं, कल आना, तुम्हारा क्या है?
एक रोगी जैसे काले आदमी ने हाथ जोड़कर प्रणाम करने के बाद कहा, बाबू, उस दिन कुमड़ा दे गया था उसका पैसा। कुमड़ा? किसने लिया कुमड़ा? जी बाबू, कुमड़ा आपके होटल में दे गया था। मैंने छः आना दाम बताया था तो मुझसे पाँच आना देने को कहा। तो मैंने कहा, भले आदमी की बात वही दीजिए। उन्होंने कहा, आज नहीं, बुधवार को आकर ले जाना, इसी से आया हूँ। छः आने का कुमड़ा किसने उधार लिया? खाने में या बाजार की फहरिस्त में तो लिखा नहीं है। यह तो भाई अजीब बात है, हम लोग उधार सामान नहीं खरीदा करते, जो लोग खरीदते हैं नगद दाम देकर। तुमसे कुमड़ा किसने लिया? अच्छा ठहरो, मैं देखता हूँ। बेचू ने रतन और हजारी ठाकुर को बुलाकर पूछताछ की। तुम लोगों ने कहा कि कुमड़ा खरीदना तो दूर की बात, पिछले छः पाँच छः दिनों ने से कुमड़े की तरकारी बनाई ही नहीं। इन कई दिनों में तो किसी ने कुमड़े को आंखों से भी नहीं देखा। कुमड़ा यानी सीताफल। बातचीत चल ही रही थी कि बाजार की फहरिस्त लेकर पद्दो मेहरी कमरे में आई। उसे देखते ही कुमड़े वाला बोल उठा, यही है, इन्होंने तो लिया था कुमड़ा, वही कुमड़ा माँ जी, आपने बुधवार को आने को कहा था, इसी से आज आया हूँ। बाबू पूछ रहे थे कि कुमड़ा किसने लिया। पद्दो मेहरी अचानक जैसे कुछ झेप गई, बोली, हाँ कुमड़ा लिया था तो क्या हुआ, पाँच आने पैसे लेकर क्या भाग जाऊंगी? इसके पैसे चुका तो दीजिए मालिक बाबू, इसके बाद में। बेचू चक्रवर्ती ने बिना कुछ कहे सुने कुमड़े वाले के पैसे चुका दिए, वह चला गया। रतन ठाकुर ने अलग जाकर हजारी से कहा, देखा पद्दो दीदी तो हाथों हाथ पकड़ी गई, लेकिन मालिक मालिक बाबू की ममता देखी ना, इसमें देखना क्या है, मैं तो देखता आ रहा हूँ। अगर कुमड़ा मैंने लिया होता तो पद्दो मुझे रसातल भेज देती। मालिक बाबू भी उसी की हाँ में हाँ मिलाते हैं, लेकिन यह तो हम तुम नहीं है ना, इस होटल का मालिक पद्दो दीदी ही तो है। तुम अब जरा पद्दो दीदी से मुड़ी की बात कह दो, नहीं तो वह अभी मालिक के कान भरेगी। रतन ने पद्दो दीदी को अलग ले जाकर कहा, ओ पद्दो दीदी, गरीब ब्राह्मण तुम्हारे दरवाजे पर पड़ा पेट पाल रहा है, उस बेचारे के साथ ऐसा क्यों करती हो? अगर उसने एक मुड़ी खा भी ली है तो इतने दिनों से यहाँ काम भी तो कर रहा है, तो उसके लिए उसका अपमान ना करो। सभी तो लेते हैं, कोई तो लेने से बाज नहीं आता। मैं नहीं लेता, तुम नहीं लेती, बेचारी को क्यों संकट में डालोगी? पद्महरी ने कहा, उसने नहीं खाई है, यहाँ से ले जाकर अपनी प्यारी दुलारी कुसुम को दे आया। मैं क्या दूध पीती बच्ची हूँ, कुछ समझती नहीं, पाजी बदमाश कहीं का। रतन ने हंसकर कहा, उसकी जो मर्जी वो करे पद्दो दीदी, हमारा तुम्हारा क्या है? मूड़ी वह खुद खाता है या नहीं किसी और को देता है, तुम्हें यह देखने की जरूरत ही क्या है? आज तुम उसको और कुछ ना कहना। कुमड़े के मामले से पद्दो मेहरी जरा हकबका गई थी, नहीं तो वह रतन की बात इतनी आसानी से नहीं मान लेती। उसने कहा, तब उसे मना कर देना, फिर कभी ऐसा काम ना करे, नहीं तो मैं अनर्थ कर दूंगी, किसी की बात ना मानूंगी। उस रात होटल का काम धंधा निपटाकर हजारी चूर्णी के किनारे टहलने गया। चटक चांदनी रात थी, लगभग साढ़े बारह बज रहे थे।
जरा सा मैं आज ये कैसा सर्वनाश हो जाता। वह अपने लिए चिंता नहीं करता, करता है तो कुसुम के लिए। कुसुम गवई देहात की लड़की है, वहाँ उसकी बदनामी फैल जाएगी तो दोनों ही के लिए वहाँ मुंह दिखाना मुश्किल हो जाएगा। और इस उम्र में उसकी ऐसी बदनामी फैलने से लोग क्या कहेंगे। भगवान जानते हैं वह कुसुम को बेटी जैसा समझता है। उसके मन में अगर वैसा होता तो इस रानाघाट के शहर में कितनी लड़कियां जुटा लेता। राधा वल्लभ तले की इस मिट्टी को छूकर कह सकता है कि जिंदगी में वैसी कोई बात उसके मन में आई ही नहीं, खास तौर से कुसुम के लिए। छी, जिसे वह टेम्पी जैसा ही तो मानता है। उसके बारे में पद्दो मेहरी ने रतन से तमाम गंदी बातें कही हैं, जिसके सुनकर कानों में उंगलियां डालनी पड़ती हैं। रात का लगभग डेढ़ बज गया। शहर में सन्नाटा फैल गया। सिर्फ चुड़नी के किनारे कुंडुओं की लकड़ी की आड़त में कुलियों ने ढोलक बजाकर भयानक चीत्कार शुरू कर दिया था। वही क्या तो उनका गाना है। जब स्टेशन पर नॉर्थ बंगाल एक्सप्रेस आ खड़ी हुई थी तब वह होटल से निकला था और अब स्टेशन में भी सन्नाटा छा गया, क्योंकि इतनी रात को कोई गाड़ी नहीं आती। रात चार बजे से फिर गाड़ियों का आना जाना शुरू होगा। होटल का दरवाज़ा बंद है। शोर गुल मचाकर मोती को जगाने की उसकी इच्छा नहीं हुई। गर्मी बहुत है, ना हो स्टेशन के प्लेटफार्म पर ही सोकर रात बिता दी जाए। आज की रात आंखों में नींद भी नहीं आने की है। सवेरे उठकर हजारी जब होटल के सामने आया तो उसने देखा कि होटल का दरवाज़ा अभी तक बंद है। उसे थोड़ा अचरज हुआ। हमेशा तो बहुत पहले उठकर मोती दरवाज़ा खोल देता है। पुकारने चिल्लाने पर भी किसी की आहट नहीं हुई। उसके बाद गद्दी के कमरे की खिड़की से झांक कर देखा, तब उसने अंदर पाया कि बहुत रोशनी है। क्यों? जब वह पलट कर आया तो उसने देखा कि बर्तन वाले कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ है, कमरे के अंदर कोई नहीं है। मोती नौकर का भी कहीं पता नहीं है, ऐसा तो कभी नहीं होता। उसी समय उसने देखा जादू बाड़ीचे के होटल का नौकर निमाई ग्वालपाड़ा के चाय के लिए दूध लेकर आ रहा है। जादू बाड़ीचे के होटल में चाय का एक स्टॉल भी है, वहाँ बड़े तड़के से चाय बिक्री शुरू हो जाती है। हजारी पुकारने पर निमाई पास आया। दोनों ने मकान के अंदर जाकर देखा। मोती खाने वाले कमरे में सोया मजे से खर्राटे ले रहा था। दोनों के पुकारने से मोती हड़बड़ाकर उठा। हजारी ने पूछा, मोती दरवाजा क्यों खुला है? मोती ने कहा, यह तो मुझे नहीं मालूम, तुम रात में थे कहाँ, दरवाजा किसने खोला? तीनों ने घर के अंदर जाकर इधर उधर देखा। अचानक मोती बोल उठा, हजारी भैया सर्वनाश हो गया, बर्तन बासन कहाँ गए? एक भी तो दिखाई नहीं पड़ता। यह क्या? तीनों ने राई रत्ती ढूंढ डाला, परंतु बर्तन किसी कमरे में नहीं मिले। निमाई ने कहा, चाय का दूध ले आऊं हजारी भैया, सारे बर्तन गायब किसने कर दिए, अपने मालिक को बुला लाऊं। इसी बीच रतन ठाकुर आया, वही जाकर बेचू चक्रवर्ती को भी बुला लाया। पद्दो मेहरी भी आई। चोरी होने की बात सुनकर पास के होटल के जादू बाडूचे आए। बाजार के लोग इकट्ठे हो गए। थाने में खबर दी। उसी वक्त एएसआई नेपाल बाबू ने और दो सिपाही आए। शोर गुल मच गया। तब तक बेचू चक्रवर्ती माथे पर हाथ देकर बैठ गए। लगभग साठ सत्तर रुपए के बर्तन चोरी हो गए थे।
बेचू चक्रवर्ती ने पूछा, हजारी रात को तुम कहाँ थे? स्टेशन के प्लेटफार्म पर बाबू, गर्मी बहुत पड़ रही थी, इसी से घाट किनारे से लौटकर मैंने वहीं रात बिताई। और कितनी रात को प्लेटफार्म पर सोए थे? किस प्लेटफार्म पर? नेपाल बाबू ने पूछा। जी, बनगांव लाइन के प्लेटफार्म के बेंच के ऊपर। वहां तुम्हें किसी ने देखा था? नहीं बाबू, उस वक्त बहुत रात हो गई थी। कितनी? डेढ़ से ऊपर। इतनी देर तक कहाँ थे? रोज खाना पीना निपटने के बाद दोनों शाम चूर्णी के खेवा घाट पर जा बैठता हूँ, कल भी वहीं था। कभी और भी तुम होटल छोड़कर प्लेटफार्म पर सोए थे? कभी कभी सोता हूँ, लेकिन बहुत कम। इसी समय पद्ममेरी ने बेचू चक्रवर्ती से चुपके चुपके कुछ कहा। बेचू चक्रवर्ती ने नेपाल बाबू से कहा, दरोगा बाबू अंदर चलकर दया करके एक बात सुन लीजिए। कमरे के अंदर से बात सुनकर आने के बाद नेपाल बाबू ने कहा, हजारी ठाकुर तुम कुसुम को कैसे पहचानते हो? हजारी का मुंह सूख गया। इस मामले के बीच में ये लोग कुसुम की बात क्यों ले आए? कुसुम के साथ इनका क्या ताल्लुक है? हजारी के चेहरे का उतार चढ़ाव नेपाल बाबू ने देख लिया। जवाब देने से हजारी को जरा देर हुई। नेपाल बाबू ने धमकाते हुए कहा, बात का जवाब दो। हजारी हक्का बक्का होकर कहा, जी पहचानता हूँ। पद्मोमेरी दरवाजे के पास मुंह पर आंचल दबाकर खड़ी हो गई। यह देखकर हजारी ने समझ लिया कि उसी ने कुसुम की बात मालिक को बताई है, नहीं तो वे इसकी खोज खबर नहीं रखते। पद्मोमेरी के उकसाने पर ही मालिक ने दरोगा से यह बात कही है। कुसुम कहाँ रहती है? बड़े बाजार के उस और ग्वालापाड़ा में। वह क्या करती है? दूध दही बेचती है, गरीब आदमी। उम्र क्या है? चौबीस पच्चीस होगी। यह जवाब सुनकर पद्ममेहरी जरा मुस्कुराई। हजारी की नजरों में यह बात छिपी न रही। दरोगा बाबू के सवाल का इशारा वह तब तक समझ नहीं पाया था, लेकिन पद्दो मेहरी की मुस्कुराहट देखकर समझ गया कि वे लोग क्यों इस तरह कुसुम के बारे में पूछताछ कर रहे हैं। तुम्हारे साथ कुसुम की जान पहचान कितने दिनों से है? जी, वह मेरे गांव की लड़की है, जब वह बच्ची थी तभी से उसको जानता हूँ। उसके बाप मेरे दोस्त थे, हमारे मोहल्ले के पास ही रहते। कुसुम से तुम अक्सर मिलते जुलते हो? बीच बीच में मिलता क्यों नहीं हूँ? गांव की लड़की है, देखभाल की भी तो जरूरत है। नेपाल बाबू ने अचानक हंसकर कहा, बेशक जरूरी है। यहाँ उसकी ससुराल है? जी हाँ। उसका आदमी है? नहीं, पाँच छः साल हुए मर गया। घर में सास है, देवर का भी एक लड़का है। तुम कभी कभी होटल से बनी चीज़ उसे दे आते हो? लज्जा और संकोच से हजारी जाने कैसा हो गया। ये सारी बातें यहाँ क्यों हो रही हैं? हाँ बाबू, दे आता हूँ, झूठ क्यों बोलूँ, अभी अभी दे कभी कभी देता हूँ। पद्दो मेरी खिलखिलाकर हंस पड़ी और तुरंत ही उसने आंचल में अपना मुंह दबा लिया। नेपाल बाबू ने धमका कर कहा, है हंसी किस बात की है? हंसने की जगह नहीं है, चुप रहो। लेकिन दरोगा बाबू के धमकाने से क्या होगा? पद्दो मेहरी की हंसी से छूत की बीमारी की तरह वहां इकट्ठे सभी लोगों के होठों पर एक दबी हुई हंसी तरंग उठ पड़ी। दूसरों की हंसी पर हजारी ने उतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन पद्दो मेहरी की हंसी से किसी छिपे हुए इशारे का आभास पाकर जान पर खेल कर कहा, दरोगा बाबू एक गरीब औरत है, मेरे गांव की लड़की है, मुझे बापू कहकर पुकारती है, वह मेरी बेटी की तरह है, इसलिए बीच बीच में किसी दिन थोड़ी बहुत तरकारी का या पका हुआ मांस उसे दे आता हूँ। कितना तो फेंक दिया जाता है, इसी से सोचता हूँ एक गरीब लड़की। समझ गया, रहने दो, अब तुम्हें लेक्चर देने की जरूरत नहीं है। कल रात तुम उसके यहाँ गए थे? जी नहीं। आज सवेरे गए थे? जी बाबू। नहीं, सवेरे प्लेटफार्म पर ही से ही होटल आया था। हूँ। दरोगा बाबू ने बयान लेकर और सब लोगों को तो छोड़ दिया, सिर्फ मोती और हजारी से उन्होंने कहा, तुम लोगों को मेरे साथ थाने चलना होगा। सिपाहियों से कहा, इन दोनों को थाने ले चलो। मोती ने रोना धोना शुरू कर दिया। वह कभी बेचू चक्रवर्ती के हाथ पांव पकड़ता, कभी दरोगा जी के। वह बिल्कुल बेकसूर था, कमरे में सो रहा था, उसे थाने ले जाने से क्या फायदा। थाने में पकड़ कर ले जाने की बात सुनकर हजारी के प्राण सूख गए। भगवान ने उसे आज किस मुसीबत में डाल दिया।